आपको सब मास्टर भीडे कहते हैं लेकिन आपका असली नाम क्या है और आपके बारे में जाना चाहेंगे मेरा नाम है एक्चली मंदार सांदवर्ड कर मैं मराधी थियाटर से हूँ और लेकिन पिछले 10 साल में मेरी पहचान तो यही बन चुकी है मास्टर भीडे की तारक बदा का उल्टर चश्माई सीरियल ने मुझे जो पहचान दी है मेरे ख्याल से मेरा दूसरा नाम करण किया है एक जब बच्चा पैदा होता है तो उसका नाम करण होता है उसका एक नाम रखा जाता है 2008 में मेरा दूसरा नाम रखा गया जो आत्मराम तो कराम भीडे था और आज वही नाम से मुझे लोग पहचानते हैं वही नाम सब में जाना जाता है जब भी आप कहीं जाते हैं आपके सोसाइटी में कोई की टूशन के लिए बात करता है कि टूशन पढ़ाने हाँ बिलकुल मुझे सोसाइटी के सेकरडरी होने का भी ओफर आ चुका है और दूसरी बात मेरे जो तमाम बिल आते है जैसे किराना का बिल हो जैसे दोभी का बि दिमाने के बाद बहुत सरे दर्चों को को सायद मालूम हो गया नहीं मालूम होगा मैं पेशे से मेकानिकल इंजीनियर हूँ मैं जॉब करता था दूबई में लेकिन मैं ठीटर का किड़ा तो बच-पन से है काफी ठीटर भी किया हुआ है तो मैंने यह डिसाड़ किया था क बस अपने पैशन को फॉलो किया और भगवान की दया से आज यह सीरल मुझे मिला अपको सब डॉक्टर हाती के नाम से जानते हैं लेकिन आपके बारे में जाना चाहेंगे आप क्या करते हैं आपका असली नाम क्या है अब ही लोग मुझे दॉक्टर हाती के नाम से ही जानते हैं मेरे प्रस्नल नाम से कम जानते हैं और मैं इस नाम के साथ खुश हूँ वैसे मेरा नाम कभी कुमार आजाद है और आप लोग तो जानते ही है मेरे खाने पीने का रोल है मैं डॉक्टर हूं मस्त रहता हूँ खात जो इश्वर की गल्पासे काफी अच्छी चल रही है मीरा रूड में है, एक मलाड में है तो सब पढ़िया है तो आपको बापरी से पूछना है या मोनिका से पूछना है सbefore gef advice के बारे मैं जाना चाहेंगे, इसके बाद MONिका से बाबरी के वारे में तो क्या आज बता हूँ, वो तो बागिश मजी के लिए इंटा हूँ, भागल है, बस चल दी से हमारी शादी हो जाए में नाम मोनिका बदोर्या है, और ये करेक्टर के लिए मैंने एक और इसक्ड दिया था, पर जब मैं तो मैंने असक्ड दिया था, ये मुझे था कि पता नी, कैसा जाएगा ये ख़रक्टर, पर जब मैंने ये किया तो मुझे रेलाईज हूआ कि वाओ, इतना मुझे कि शो मतलब लाइक सब कुछ है कि आयर जी कुछ बताएं किया हो रहा है यहां पर 2500 एपिसोड पूरे हो चुके हैं हांद थुन आप अम लोग यहां पर बह्त पूरा ओगे हैं लुझ अभी तो यहां पर काम कर देख इसा लग रहा कि हम यारोग्यार है ऊव बले-बले-बले-बले अस Bennett हम मैं रहे और थे सब कले लिग क्ट्राइक है कि ए पंजब के जहर कि यह को बता दू कि मैं सौथ का नहीं हूँ मैं मたце कि इंदोर शहर के पास वहां ऊरे का रहने वाला हूँ हूँ मेरा नाम तनूच महाशब्दे है और एक्टिंग के आलावा में राइटिंग वगरे करता हूं उसके बाद मैं काफी स्पिलिच्वल व्यक्ति हूं तुझा पार्ट में काफी मेरा विश्वास रहा है तो पुझा पार्ट के काम करते रहेते हैं मेरा नाम तो गुरुचरन सिंग है मैं वैसे दिली से हूं असले जिन्दे की मैं पहले मैं फार्मसिस्त था मैं चार महीने के लिए मेडिकल रेप्रेजेंटेटिव का जॉब भी किया है मैं डॉक्स आपके बास जाता था तवाईयों के बारे में बताता था और क्योंकि जब आपने भाईयों के साथ मुविस देखने चाहता था मुझे तो यही करना क्योंकि इसमें आप हर चीज कर सकते हो आप डॉक्टर भी बन सकते हो आप पाइलट भी बन सकते हो आप जो चाहो वह बन सकते हो और साथ में आप विलन भी बन सकते हो लेकिन फिर भी आपको वैसे यहां नहीं हो सकती है, यहां नहीं हो सकती है मेरा नाम घंश्याम नायक, हमारे गुजरत में लोकनात्य होता है, भावाई, भावाई का में असली कलाकार, रंगलो, टीवी जब शुरूआ तब से में कारेकरम करता हूं, मेरे पिता जी, दादा जी, सभी महान कलाकार थे हम लोग स्टेज के पुराने अर्टिस्ट है, मैंन कम से कम सो नाटकों में, 200 हिंदी गुजाती फिल्मों में काम किया, 300 सेरियल में काम किया, तो ये इश्वर की दाया से, सबसे ज्यादा नाम मिला, नटुका का, कोतारक प्रता का उल्ठा चश्मा में, एक बड़ा दूख भी होता है, कि मेरा नाम असली नाम लोग बोल गए ह लेचाान की से कराँ दूख गता है, बनाम में लोग प्रता का प्रता का बड़ा बहाश रही होता है, कि मेरा दूख दूख अeger चाहба काम लोग वारि के वहुआ है, कि मेरा नाम जर्वेकर रहा है नटुका का और सक या क। आई महरा रहा है मुलई धूए कर या नटूका का पाथक है और जैसे आप जानते हैं कि मैं इसमें पत्रगार पोपडलाल का किरदार निभा रहा हूँ मैं रंगमंज के साथ काफी सालों से जुड़ा रहा थेटर के साथ almost more than 25 years और राश्टे नाटे विद्याले का सनातक हूँ वहां से लोटने के बाद टेलिविजन में कारीर रहा काफी सारे शोज किये मैंने ये तो बहुत क्लियर हूँ कि मतलब परसनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ अलग है लेकिन ये बाद आपकी सच है कि एक ही केरेक्टर आप करते हैं तो शायद आपके अंदर वो चीज आ जाती है लेकिन मैं इस चीज को बहुत consciously ध्यान रखता हूँ objectively ध्यान रखता हूँ कि बही सेट से मैं बाहर जाऊँ तो मैं शयाम हूँ इसलिए उनको भी मज़ा आता है उनका मतलब एक एक रियक्शन मिलता है ओडियोंस अब लाइव मिलते है तो बढ़ा अच्छा लगता है सुनके कि अकसर कि आपकी शादी कब होगी अब आपकी हो जानी जाए पूरा देश इंतिजार कर रहा है आसी भाई को मेसेजिज जाते हैं लेटर जाते है पोस्ट जाती है कि आप उनकी करवा दीजे शादी ने तो हम आपके ऑफिस में आ जाएंगे तो इस तरह है कि इतना मतलब कनेक्ट है कनेक्ट है लोग तो वो देख करके बड़ा अच्छा लगता है मेरा नाम सोनालिका जोशी है मैं मादवी का रोल प्रे करती हूँ आपको पता ही है और शोव से जुड़ी हूँ दस साल से और बहुत अच्छा लगता है कि मैं इस शोव की एक हलका हिस्सा हूँ तो बहुत अच्छा लगता है लखी मांदी हूँ गुद को और यह जो अच्छा वापशनेटी मिली है लोगों को असाने की इस शोव के थू तो बहुत कुद को अच्छा लुट को मैं इस शोव से जुड़ी हूँ हूँ मेरा नाम जैनिफर मिस्ट्री बंसेवाल है मोर्देश जैनिफर अभी मुझे रॉषन सुना ही देता है उसको जादा रस्पॉंड करती हुए इसा मुझे लगता है और आम पार्सी रादर यू कैसे आम अ कॉक्टेल यूनो मेरा नाम राज है, राज अनर्कट और मैं देखा जाए परसनली राज जो है बहुत ही बंदास बंदा है बहुत ही खुशी से सब के साथ रहना, मिलना, जुलना, मस्ती, मजाग करना सब के साथ अभी मैं बीम्म कर रहा हूं मैं जब 8th standard में था, 13 years old तब मैं इस शोर से जोड़ा था तो मुझे 10 साल कंप्लीट हो गए मतलब मुझे 10 साल 5th July को कंप्लीट होंगे मेरे बर्दे वाले दिनी मेरा 1st day था तो तब मुझे 10 साल officially कंप्लीट होंगे मैंने तो ग्राड़ुएशन मेरा कंप्लीट किया है और अभी तो फिलाल कुछ नहीं नॉर्मली ऐसे ही जस्त सीरिल में और मुवीज के लिए नॉमली ट्राइ कर रहा हूं और वैसे तो कुछ नहीं मेरे बारे में रॉशन सिंग सोडी और समय शा एस वाई जैसी में पढ़ता है ठाकूर कॉलेज ऐसे तो मैं जेहन हूं मारवडी जेहन हूं मैं और पोशिश कर रहा हूं और पंजाबी सिखने की ताकि लोगों को और एंटेटेन कर रहा हूं मेरा नाम कुछ शा है और मैंने भी मेरा ग्रादेशन कंप्लीट किया था पर बदलब रिजल्ट नहीं तो पता नहीं पर शायद पास हो जाओंगा तो ग्रादेट हो जाओंगा मैंने बीम्म किया है गोली और कुछ ऐसे बहुत डिफरेंट है पर कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कहीं और कुछ आप करने जाओ या जैसे कि कॉलेज में अगर मैंने कोई भी एक्ट्रकुलर अक्टिविटी कर ली हो या मैं नॉमल धंग कोई भी बोलने का तो हो तो अगर स्क्रीन पर कुछ बोल र करते हूं और वैसे देखने जाएंगे तो सोनु और मैं बिल्कुल ही कॉंट्रास्ट में हैं मतलब सोनु और मुझ में एक भी ऐसी या बहुत कम ऐसी ऐसे गुण होंगे जो मुझ में और सोनु में सेम हैं तो वैसे पर आप सबसे जाना चाहूंगी पढ़ाई को कैसे के लिए हम लोग काफी सालों से यह बोलते आले हैं पर ऐसा कुछ होता नहीं है क्योंकि यहां पर एक अलग माहूल होता है यहां पर हमारी मस्ती अलग चल रही होती है तो यहां पर पढ़ाई तो होती नहीं है तो इवेंचुलि आपकी पढ़ाई तो होती नहीं ही है पर फ हम पांचो को अच्छे ग्रेट जी आते हैं हर बार पता नहीं कैसे आ जाते हैं शायद पता नहीं कौपी-वापी करके आते हों जाए तू चूज कर तुझे किसकी विमिकरी करनी है समय तू उसकी कर सकता है किसी की भी कर सकता है। सेट पे से थोड़ा कॉंट्रोर्शिस हो जाएगा ना। मैं एक डायलोग बोल सकता हूं रनवीर सिंग का। किसी अपने सेट पे नहीं है। अभी बोला ना कहीं का। यही ना क्या आपकी थाउनी के पिछ आपकी सेना खड़ी है। आपकी थाउनी के पिछ आपकी सेना खड़ी है। लेकिन आप जो नहीं जानते निजाम जी वो यह है कि उनकी पिछे हमारी 40,000 अमराड़ा सेनिंग नंगी तो लारिकर खड़ी है। जो मारे एक इसारे पर आपकी विरिशेन को बर्मत कसब दिया। तो आप जो देखते हैं कि यह बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है कि गोगी को ऑन स्क्रीन टैलेंटेट दिखाना और यह एक्चुली ऐसा है। तो वो दिखाना थोड़ा डिफिकल्ट होता है पर यह बखू भी निभाता है उसका रूल आपने देखा कि इतने इसने कितनी फाल्तू मिमिकरी की है। पर वो कैमरा के सामने कॉंशेस हो गया ऐसे बहुत अच्छी करता है। राज अनडकट। ओए। वह टाई किलो का हाथ है। और यह थाई किलो का हाथ किस पर पड़ता है तो आथ बर ब्लूद अधा नहीं जाता है। नीदी जो है, जो सोनू प्ले कर रहे है, वो बहुत ही अच्छा गाना गाती है, तो वो मेरे लिए गाना कहिए और मैं उस पर डांस करूँ ना Okay, one, two, three, go Okay, one, two, three, go Okay, one, two, three, go